नमस्कार, स्वागत है आपका मुंबई महानगर में। मैं हूं आपके साथ रूबी। देश में लोन ऐप के चंगुल में फंसकर पूरे परिवार के परिवार तबाह हो रहे हैं। लोन ऐप का जाल लगातार लोगों को लील रहा है। ताज़ा मामले देखें तो भोपाल में एक परिवार का परिवार खत्म हो गया, तो वहीं बेंगलुरु में एक इंजीनियर के छात्र ने इसी जाल में फंसकर मौत को गले लगा लिया। भोपाल की बात करें तो यहाँ एक शख्स को लोन की रिकवरी के लिए इतना प्रताड़ित किया गया कि उसने दो छोटे-छोटे बच्चों और पत्नी के साथ सामूहिक आत्महत्या कर ली। आठ साल का बेटा, तीन साल की बेटी और पति पत्नी, छोटा सा खुशहाल परिवार। लेकिन एक छोटी सी गलती इस परिवार पर इतनी भारी पड़ी कि सामूहिक खुदकुशी करनी पड़ी। बच्चों को जहर दिया गया और पति पत्नी ने फांसी लगा ली। दरअसल भोपाल का ये परिवार मार्केट में फैले लोन ऐप के जंजाल में फंस गया था। घर के मुखिया ने इस परेशानी से निकलने की काफी कोशिश की, लेकिन जब बाहर निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आया तो जिंदगी खत्म करने का फैसला कर लिया। मरने से पहले इस परिवार ने चार पेज का एक सुसाइड नोट भी छोड़ा है, जिसे पढ़कर आप समझ जाएंगे कि लोन ऐप के चंगुल में फंसकर कितना दर्दनाक और जानलेवा हो सकता है। दरअसल मामला रातीबड़ की शिव विहार कॉलोनी का है, जहां रहने वाले भूपेंद्र विश्वकर्मा कोलंबिया बेस्ड एक कंपनी में ऑनलाइन जॉब करते थे। भूपेंद्र पर काम का प्रेशर और लोन था। कंपनी ने उनका लैपटॉप हैक कर उसमें मिले कॉन्टैक्ट पर एडिटेड अश्लील वीडियो वायरल कर दिए। इससे परेशान भूपेंद्र ने अपनी पत्नी ऋतु के साथ सुसाइड कर लिया। इससे पहले बेटे और बेटी को जहर दिया गया। गुरुवार को दंपत्ति के शव घर में फांसी के फंदे पर लटके मिले। पुलिस को मौके से सुसाइड नोट भी मिला है, जिसमें कर्ज का जिक्र है। भूपेंद्र के बड़े भाई नरेंद्र विश्वकर्मा ने बताया कि उसने दोनों बच्चों और पत्नी के साथ देर रात सेल्फी कैप्चर की थी। फिर कोल्ड ड्रिंक में सल्फास मिलाकर दोनों बच्चों को पिलाया दिया। इसके बाद भूपेंद्र और उसकी पत्नी रितु बच्चों के पास ही बैठे रहे। जब उन्होंने उन्हें दोनों बच्चों की मौत होने की पुष्टि हो गई तो भूपेंद्र ने दो दुपट्टों को आपस में बांधकर फंदा बनाया और एक साथ फांसी लगाकर जान दे दी। नरेंद्र विश्वकर्मा ने बताया कि भूपेंद्र के घर से सल्फास के छह पैकेट मिले हैं। बता दें कि मध्य प्रदेश ही नहीं, देश में लोन ऐप के चक्कर में आत्महत्या के लगातार मामले बढ़ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला बेंगलुरु से भी सामने आया, जहां चाइनीज लोन ऐप के एजेंट से परेशान होकर बाईस साल के स्टूडेंट ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। मृतक की पहचान तेजस के रूप में हुई है, जो बेंगलुरु के जलाहल्ली में रहता था। वो यलहंका के निट्टे मीनाक्षी कॉलेज में इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था। इस छात्र को भी तस्वीर वायरल करने की धमकी दी जा रही थी। छात्र ने सुसाइड नोट में लिखा, माँ और पापा, मैंने जो कुछ भी किया उसके लिए मुझे माफ़ करना। मेरे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है। मैं अपने नाम पर लिए गए लोन का पेमेंट करने में असमर्थ हूँ और ये मेरा अंतिम फैसला है। अलविदा।
ये हाल ही के दो मामले हैं, लेकिन ऐसे कई मामले आए दिन सामने आते रहते हैं, जो कुछ हमारे सामने होते हैं तो कुछ हम तक पहुंच ही नहीं पाते। लेकिन इस बीच सवाल यही है कि आखिर इन लोन ऐप के खिलाफ सरकार कोई सख्त एक्शन क्यों नहीं ले रही? सरकार ऐसे लोन ऐप पर क्यों पाबंदी नहीं लगाती जिससे परिवार के परिवार उजड़ रहे हैं? आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए।